हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Adani wilmar के स्टॉक के बारे में। Adani wilmar में दोस्तों अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिल गया है। अपने आप में कह सकते हैं एक बहुत शानदार यहाँ पर आपको स्टॉक में तेज़ी बनती हुई देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि जिस प्रकार से वापस से एक रिकवरी का साइन देता हुआ देखने को मिल रहा है, क्या सात सौ रुपये अगला लक्ष्य होता हुआ देखने को मिलेगा। बात करेंगे स्टॉक के सपोर्ट के बारे में और मैं क्यों कह रहा हूँ कि शेयर होल्डर सावधान रहिएगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। We are very close to one lakh subscribers, तो जरूर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों कह सकते हैं कि हैवी फॉल के बाद Adani wilmar का स्टॉक अब आपको अपर सर्किट पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। 620.95, 621.05 का बेसिकली अपर सर्किट है, तो वो तो लगता हुआ देखने को मिला ही मिला है। लास्ट एक महीने में Adani wilmar का स्टॉक कह सकते हैं कि साढ़े सात परसेंट रिटर्न अभी भी आपको देता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अनडाउटेडली ये अडानी ग्रुप ऑफ स्टॉक्स में Adani wilmar और Adani power one of दो स्टॉक्स रहते हुए देखने को मिले जिन्होंने शानदार रिटर्न्स कमा के दिए अपने इन्वेस्टर्स को। इसमें कोई दोहराई नहीं है, जितना रिटर्न्स देखिए इन दोनों स्टॉक्स ने कमा के दिए उतना शायद ही कोई और स्टॉक्स आपको कमा के दे पाए होंगे। वो कह सकते हैं मार्केट में भली तेजी हो भली मंदी हो, लेकिन स्टॉक परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन लास्ट कुछ दिनों में कह सकते हैं कि स्टॉक में फॉल आया है, five point six three percent के आसपास देखिए स्टॉक आपको गिरता हुआ देखने को मिला है पास्ट फाइव डेज के अंदर। एंड स्टॉक में अगर बात करता हूँ बावन हफ्तों की आएगी तो वो लगता था करीबन आठ सौ अठहत्तर रुपये का, एट सेवन एट रुपीज़ का जो फिफ्टी टू वीक हाई लगता हुआ देखने को मिला था, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा नीचे आपको स्टॉक फिसलता हुआ देखने को मिला, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट लास्ट अगर आप देखेंगे आज के दिन में वापस अपर सर्किट लग गया है और कह सकते हैं कि स्टॉक में जो बढ़िया तेज़ी होती हुई देखने को मिल रही है वो बढ़िया संकेत है। Because जिस प्रकार से समझिए मार्केट डाउन गया है, मार्केट में बहुत दिक्कतें आती हुई देखने को मिली है। एंड यहाँ पे याद रखिएगा अभी भी ज़रूरी नहीं है कि वर्स्ट is the over, अभी और भी आपको मार्केट में गिरावट आती हुई देखने को मिल सकती है। एंड मार्केट में काफ़ी बुद्धिजन लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि पंद्रह हज़ार का लेवल भी मान के चल रहे हैं कि एक बार हमको देखने को मिल सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो अनडाउटेडली जैसे मैंने कहा कि मार्केट में अभी जो पोजीशन बनती हुई देखने को मिल रही है वो अनडाउटेडली इतना फेवरेबल नहीं है, बट वापस से देखिए चीज़ें जो है वो आपको सुधरती हुई देखने को मिल जाएगी। और वही है कि यहाँ से जो भी डिप मिलती है इसमें बेस्ट स्टॉक्स को बाय करने के बारे में विचार करिएगा। बेस्ट क्यों कह रहा हूँ मैं? बेस्ट because, because यहाँ से अगर मार्केट कभी भी वापस से रीबाउंड होता है तो ये जो सबसे बढ़िया स्टॉक्स है वो आपको सबसे तेज़ी से अपना रिटर्न्स कमा के देंगे। एंड Adani wilmar उनमें से एक है, because सबसे पहली बात तो एफ एम सी जी के दिग्गज कंपनी कह सकते हैं, मार्केट लीडर है, नंबर वन पोजीशन पर आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। और यही मौका होता है जब स्टॉक्स में आपको प्रॉफिट बुकिंग आ जाए तो मार्केट लीडर्स को बाय करने का, और ये एक मार्केट लीडर अनडाउटेडली आपको रहता हुआ देखने को मिलता है। बात करें आज की वॉल्यूम की, तो दोस्तों Adani wilmar में अगर अभी आप देखेंगे तो जिस प्रकार से यहाँ पे कम वॉल्यूम होती हुई देखने को मिल रही है वो क्लोज टू फिफ्टीन लाख फोर्टी थ्री thousand है।
वॉल्यूम्स अनडाउटेडली देखिए कम आती है। अब इस काउंटर में कम आने का साफ साफ कारण वही है, बिकॉज ये आपको एएसएम के लिस्ट में रहता हुआ देखने को मिलता है और एएसएम की सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टेज होती है, सबसे ख़राब स्टेज होती है बेसिकली फोर्थ में आपको स्टेज में रहता हुआ देखने को मिलता है, जिसके कारण कह सकते हैं कि इसमें वॉल्यूम्स होती हुई नहीं देखने को मिलती है। रीज़न साफ साफ वही है, बिकॉज वॉल्यूम क्यों नहीं हो रही है, बिकॉज स्टॉक में आपको इंट्राडे बैन रहता हुआ देखने को मिलता है। अगर आप स्टॉक बाय करते हैं तो आप डिलीवरी आपको लेके जाना अनिवार्य है, तो डिलीवरी भी यहाँ पे चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज वो मार्क होगी होगी, क्योंकि अगर आपने आज स्टॉक बाय किया है तो आप आज के आज नहीं बेच सकते हैं, आपको कल ही बेचना पड़ेगा। ये बात इंपॉर्टेंट है इस स्टॉक के अंदर। अब जिस प्रकार से यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि देखिए जो बाइंग सेलिंग रेशियो है अभी 3655 ऑर्डर्स, 3655 ऑर्डर्स जैसे ही देखिए यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएंगे, स्टॉक में वापस से अपर सर्किट लग जाएगा। ये सेलिंग साइड पे बहुत कम ऑर्डर्स है, अभी थोड़ा बहुत देखिए मार्केट ऊपर नीचे आता है तो वहाँ पे सेलिंग ऑर्डर्स लगते हुए देखने को मिलते हैं, बट एज सच कोई दिक्कत वाली बात नहीं होने वाली है। यहाँ पे आप मान के चलिए कि ऑलमोस्ट आज आपको अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। पाँच दस पैसे यहाँ पे पाँच दस पैसे की तो बात है, कुल मिला के पाँच दस पैसे बढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है। और मार्केट में जिस प्रकार का थोड़ा सा मोमेंटम दिख भी रहा है, मार्केट में डेफिनेटली तेज़ी बनने के यहाँ पे पूरे आसार देखने को मिल सकते हैं यहाँ पर आखिरी के आज डेढ़ घंटे के अंदर, बिकॉज बहुत गिर गए हम, बहुत ज़्यादा गिर गए। थोड़ा बहुत मार्केट में बाउंस बैक आना चाहिए और उस बाउंस बैक में अगर यहाँ पे सेल ऑन राइज होता है तो डेफिनेटली आगे चल के स्टॉक्स में गिरावट आएगी। अब जैसा मैंने कहा शुरुआत में बात करेंगे आगे स्टॉक के चार्ट के बारे में, लेकिन जैसा मैंने कहा था क्यों आपको सावधान रहना, सावधान रहना है, क्यों यहाँ पे सतर्क रहना है, चलिए अब इसके ऊपर बात करते हैं। फ्रेंड्स, अभी अगर आप कोई भी शेयर खरीद रहे हैं तो एक बात आपको ध्यान रखना है, वो है मार्केट की वॉलेटिलिटी। मार्केट के अंदर आपको बहुत ज़्यादा अभी वॉलेटिलिटी यानी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे हैं, मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल आपको घूमता हुआ देखने को मिल रहा है। इंपॉर्टेंट बात ये आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर अभी मार्केट के अंदर अनिश्चितता है, किसी को नहीं पता कि कल का मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, और इसके कारण आपको देखने को मिलेगा बाजार जिस प्रकार से अभी आपको उथल पुथल मचता हुआ देखने को मिल रहा है, काफ़ी लोग ट्रैप हो रहे हैं। जैसे अगर अभी आपने 15,800 या फिर 15,900 जब बाजार पहले आया था उसका सोलह छः सौ तक गया। अब इस बीच में क्या हुआ, इस बीच में एफ I S ने धन धनाधन देखिए बेचा है, डी I S definitely खरीदते हुए देखने को मिल रहा है, लेकिन एफ I S ने बेचा है। और जिस प्रकार से अब इन्फ्लेशन डेटा निकल के आया, मार्केट आपको 15,900 के और नीचे आता हुआ देखने को मिल गया। तो ये आप मान के चलिए कि बाजार का जिस प्रकार का मूड माहौल अभी आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है, ये इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप पोजीशन बना रहे हैं तो आपको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म खेलना पड़ेगा। शॉर्ट टर्म में पैसा बनना अभी बहुत मुश्किल है, बहुत बहुत मुश्किल है। बहुत कम जनों का यहाँ पे शॉर्ट टर्म में पैसा बनता हुआ देखने को मिल सकता है। अभी भी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक जो मूव दे रहे हैं वो ज़्यादातर आपको डाउन साइड दे रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। ज़्यादातर स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है, बहुत गिने चुने स्टॉक्स है जिसके अंदर आपको बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर आप आज स्टॉक बाय कर रहे हैं और कल अगर मार्केट गिर जाता है तो आपके पास होल्डिंग कैपेसिटी होनी चाहिए। थोड़ा सा आपको होल्ड करना आना पड़ेगा। अगर आप होल्ड करना नहीं सीख पाएंगे तो इस मार्केट में पैसा नहीं बना पाएंगे। ये बात ध्यान रखिएगा, ये बात बहुत ज़रूरी है जो आप नोट करके रखिएगा। एक बार स्टॉक का चार्ट देख लेते हैं आप।
सो फ्रेंड्स, अगर आज की चार्ट के बारे में बात करें तो डेफिनेटली स्टॉक में जो तेज़ी आती हुई देखने को मिली वो लोअर लेवल से आती हुई देखने को मिली है और स्टॉक ने फिर से अपने छः सौ रुपये के लेवल को बचा लिया है। तेज़ी यहाँ पर जिस प्रकार से तो, तो लास्ट फाइव डेज़ का अगर आप चार्ट देखेंगे तो जिस प्रकार से मूव दिखाया है, देखिए तेज़ी यहाँ पर आपको बनती हुई देखने को नहीं मिली, लगातार गिरावट। लेकिन आज जिस प्रकार की ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई है, ये अभी तक इतनी बढ़िया ग्रीन कैंडल कैंडल पाँच दिन में तो फॉर्म नहीं हुई है। अब एक दिन आज का चार्ट अगर आप देखेंगे तो शुरुआत में हुआ क्या, अपर सर्किट लग गया, इसमें अच्छी बात है, लेकिन अपर सर्किट अगर अभी आप देखेंगे तो स्टॉक में उतार चढ़ाव डेफिनेटली देखने को मिल रहा है। लेकिन लास्ट तीन महीने के अंदर जिस प्रकार का मूव Adani wilmar ने दिखाया है वो अनडाउटेडली बहुत बढ़िया था। लेकिन अब डेफिनेटली याद रखिएगा हायर लेवल्स पे आपको स्टॉक में थोड़ी सी बिकवाली देखने को मिल रही है। तो अगर इस बार इसने इस लेवल को ब्रेक किया नीचे में तो फिर गिरावट जो होगी वो थोड़ी सी बड़ी बन सकती है। फिर आपको यहाँ पे 600 के नीचे लेवल जाते हुए देखने को मिल सकते हैं अगर कोई बड़ी गिरावट बनती है तो। तो अभी छः सौ रुपये का लेवल जब तक ये ऊपर है तब तक तो बहुत शानदार बात है और यहाँ पे तेज़ी बनने के चांसेस है बिकॉज यहाँ पर ब्रेकआउट आ ही जाता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। जिनके पास पोजीशंस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, मैं आपको ये सलाह दूंगा कि बने रहिए, यहाँ पे थोड़ा छः सात महीने बने रहिए, स्टॉक में बहुत बढ़िया मूव आ सकता है। एक बार ये बी सीरीज से यानी ये जो ए एस एम की सीरीज से है निकल गया, आप मान के चले जिस दिन इसने इक्विटी की सीरीज में वापस से आ गया, स्टॉक में जो तेज़ी है वो बहुत मैसिव रहेगी। तो जिनके पास भी पोजीशन है बस होल्ड करिए। मुझे लगता है कि सात सौ रुपये का लेवल अगर मार्केट यहाँ से सोलह हज़ार दो सौ तीन सौ भी जाता है तो डेफिनेटली ऑन द कार्ड्स है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए वीडियो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.